और चोहरों के कई रूप बहुत ही बड़ा ब्यान सामने आया है जहां दोस्तों और आप सभी को बता दो कि उनके वेटे आवी से एक बच्चन भी धूम्फोर का हिस्सा बन सकते हैं इस बिसाय में बात करते हुए आमिता बच्चन कहते हैं कि धूम्फोर निश्चित रूप से सारू खान के साथ ही बनेगी और सारू खान इस मूवी के लिए काफी ज्यादा एक्शाइटेट नजार आ रहे हैं और उसी के साथ एभी ख़वर निकल कर सामने आ रही है कि जल धूम्फोर का एनास्मेट भी कर दिया जाएगा और सारू खान अब एक्शन मूभिच करने वाले हैं क्योंकि जवान पठान में जितनी कलेक्शन की थी उसे बढ़कर किसी भी मूभी में नहीं किया था और सारू खान पठान से 1180 कडोर का कमाई को आकडा को पार कर चु कमाई किया है और डैंकी से 800 कलोर से अधी की कमाई कर चुकी है और अपने नाम बॉक्स ओफिस पर बहुत ही वला रिकाउड बना डाला है जहां दोस्तों और बताया जा रहा है कि सारू खान की फिलीम धुम्फोर को टीजर वहुत जल्द ही आप लोग के बीच रिलीज होने वाला है और दोस्तों सारू खान ने 2023 में धमाका करने के बाद अब 2024 में धमाका करने के लिए तैयार हो चुके हैं और दोस्तों बहुत जल्द अब सारू खान की नए नए फिल्मों को अपडेट अप लोग को मिलेगा तो दोस्तों आप लोग इस पे क्या काना चाहेंगे कम अपडेट को देखने के लिए आप अपने इस चैनल को सब्सक्राइब वीडियो को लाइक जरूर करें